ये इस ढंग से बने हुए होते हैं, इसके अंदर जो नूडल्स डाली हुई होती है कि ये आपके पेट में जा कर के सीधा का सीधा जहर का काम करता है। अगर आपकी बॉडी ठीक से वर्क नहीं करेगी तो आप एक हेल्दी बेबी को जो है बर्थ नहीं दे पाएँगे। इन सब चीज़ों का साइड इफेक्ट हो चुका है, इस बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स हो चुके हैं, उनके लिए रामबाण काम करता है ये। बाहर का खाना, जंक फूड्स खा करके आजकल महिलाएँ हो रही हैं निसंतानता की शिकार। आज हम आपको बताएँगे ऐसा क्या खाना है जो महिलाएँ खा रही हैं, ट्वेंटी प्लस में जो छोटी छोटी गर्ल्स हैं वो खा रही हैं और ये कैसे उनका साइलेंट किलर का वर्क करती हैं और कैसे उनको कितनी बड़ी बड़ी बीमारियों को फेस करना पड़ता है। हमने मोस्टली देखा है गर्ल्स में, फीमेल्स में, आजकल के छोटे छोटे जो बच्चे हैं पंद्रह, सोलह, सत्रह साल के, बीस साल के, वो घर का खाना पसंद नहीं करते हैं। उनको outer foods like junk foods, process foods, इन सब चीज़ों को खाने के बहुत हैबिचुअल है और ये लोग टेस्ट ले लेकर के खाते हैं। जैसे कि आज मैं आपको बताऊंगी ये मोमोज़ हैं। हमने ये देखा है कि मार्केट में मोमोज़ बहुत फेमस हो रहे हैं। मोमोज़ जो हैं लोग, गर्ल्स बहुत ज़्यादा इसको पसंद कर रहे हैं। इसके साथ साथ मिलने वाली इसकी लाल चटनी जो कि पूरी की पूरी जहर का काम करती है। स्प्रिंग रोल्स ये पूरे मैदे से बने हुए होते हैं, ये इस ढंग से बने हुए होते हैं, इसके अंदर जो नूडल्स डाली हुई होती है कि ये आपके पेट में जा कर के सीधा का सीधा जहर का काम करता है। इसका कारण ये है कि सही से डाइजेस्ट नहीं होता है और ये हमारी फ्लोपियन ट्यूब्स में जा कर के, हमारी बच्चेदानी में जा कर के बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट करता है। साथ साथ ही इसका साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं दिखता है बिकॉज ये साइलेंट किलर्स होते हैं। ये ब्रेड्स, ये बर्न्स जो होते हैं, ये मार्केट में मिलने वाले वेफर्स जो होते हैं जो कि गलत ऑयल में बनाए जाते हैं, इनको जो, जो कि बहुत पुरानी डेट्स के होते हैं, ये पैक्ड जूस जो होते हैं, आजकल देखा जाता है महिलाओं में इन सब चीज़ों का सेवन बहुत ज़्यादा किया जाता है और एक टाइम के बाद आकर के उनको पता लगता है कि इन सब चीज़ों को खाने से जो है उनकी बॉडी के अंदर जो एग्स हैं वो अच्छे से डेवलप नहीं हो रहे हैं, फ्लोपियन ट्यूब्स ब्लॉक हो रही हैं, एग्स का डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो रहा है, पीरियड्स टाइम पे नहीं आ रहे हैं, वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हो रही है। इन सब चीज़ों को फेस करते करते जो है वो निसंतानता की तरफ चली जाती हैं। लोग आईवीएफ भी करवा लेते हैं, काफ़ी काफ़ी सेंटर्स में भी जाते हैं, लेकिन जो उनकी प्रॉब्लम होती है वो सॉल्ट आउट नहीं होती है। आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपको इन सब चीज़ों को छोड़ करके आपको अपने घर से क्या-क्या चीज़ों का सेवन करना है जिससे आप खुद भी स्वस्थ रहेंगे और अपनी फैमिली को भी स्वस्थ रखेंगे। आपको अपनी डाइट में मार्केट से किसी तरह की चाप या स्प्रिंग रोल्स नहीं लेने हैं। इसके इंस्टेड आपको सोया चंक्स जो कि बहुत ज़्यादा प्रोटीन और कैल्शियम का स्रोत होता है, इसको आपको भिगो करके आप इसे स्नैक्स में बना करके अपनी खुद की घर की बनी हुई धनिया पुदीने की चटनी के साथ ले सकते हैं, जो कि ना सिर्फ आपके लिए हेल्दी होगा, इजी डाइजेस्ट में भी होगा और आपके स्टमक को भी फुल रखेगा, कॉन्स्टिपेशन को भी दूर भगाएगा और इसके साथ साथ जो आपको प्रॉब्लम्स हार्मफुल, जो ये स्नैक्स आपको हार्मफुल कर रहे थे उस तरह का कोई भी साइड इफेक्ट आपको नहीं देगा।
इसके साथ साथ आता है ये लोबिया की दाल। ये लेडीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। इसका मेन कारण ये होता है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है, प्रोटीन होता है, फाइबर होता है। ये हमारी बच्चेदानी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है। इसके साथ अगर हमारी बॉडी के अंदर किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम आ चुका है या कोई साइड इफेक्ट किसी चीज़ का आ चुका है, ये दाल लेने से जो है हमको साइड इफेक्ट जो है उसका डाउन होने लगता है। इसको आप दाल के रूप में भी ले सकते हैं, इसको आप स्प्राउट्स में भी ले सकते हैं और इसको आप भिगो करके इसका चीला भी ले सकते हैं। उसके लिए इनफर्टिलिटी की पेशेंट्स के लिए जो निसंतानता की तरफ हैं, उनके लिए चकुंदर बहुत बेस्ट है। क्या होता है, मोस्टली लेडीज़ के अंदर जो है ब्लड का फ्लो कम हो जाता है, खून का फ्लो सही नहीं होगा। अगर आपकी बॉडी ठीक से वर्क नहीं करेगी तो आप एक हेल्दी बेबी को जो है बर्थ नहीं दे पाएंगे। इसके लिए अगर आप हेल्दी चीज़ें खाएंगे तभी ही आप आगे जा करके हेल्दी जनरेशन को बिल्टअप कर सकते हैं। इसलिए हम पेशेंट्स को बोलते हैं, फीमेल को, कि आपको अपनी डाइट में चकुंदर और अनार लेना ही लेना है। ये बहुत अच्छा स्रोत होता है ब्लड का। आंवला भी जो है, वीकनेस जो बॉडीज़ के अंदर आ जाती हैं पीरियड्स के थ्रू, पीरियड्स के टाइम पे आ जाती हैं या पीरियड्स नहीं हो रहे होते हैं वीकनेस की वजह से, उसकी वजह से आ जाती है। आंवले का सेवन भी जो है गर्ल्स फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा होता है। आंवला जो है हमारी बॉडी में जाकर के वीकनेस को दूर करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है और बॉडी के अंदर जो टॉक्सिन्स होते हैं उनको भी आउट करता है। इसके साथ साथ ही निसंतानता वाली जो पेशेंट्स होती हैं उनको अदरक का सेवन वेजिटेबल्स में बताया जाता है कि अदरक जो है ये हमारे अंदर बॉडी में स्टमक में जाकर के बहुत अच्छा वर्क करती है, डाइजेशन को इम्प्रूव करती है और जो हमारे एग्स डेवलप्ड होते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छी चीज़ होती है ये। इसके साथ पेशेंट को जो है अंदर से जो बॉडी के अंदर इन सब चीज़ों का साइड इफेक्ट हो चुका है, इस बॉडी के अंदर टॉक्सिन्स हो चुके हैं, उनके लिए रामबाण काम करता है ये अजवाइन और गुड़ का पानी। ये बॉडी के अंदर हमारी जो बच्चेदानी के अंदर जो भी तरह की टॉक्सिन्स होते हैं उनको रिमूव करता है। अगर आपके पीरियड्स इर्रेगुलर हैं उसके लिए भी बहुत बेनिफिशियल होता है। इसके साथ साथ पीरियड्स का पेन हो और पीरियड्स ना हो रहे हो उसके लिए भी अगर आप रात को ये पानी बना के रखते हैं और सुबह इसे बॉयल करके आधा करके छान के ले लेते हैं तो ये मॉर्निंग में जो है आपको अच्छे से रिजल्ट देगा। इससे बहुत जल्दी ही पीरियड्स आ जाते हैं। और इनफर्टिलिटी पेशेंट के लिए कच्चे गोले की गरी ये भी बहुत अच्छी है। इसके साथ साथ सीड्स की बात आती है, सनफ्लावर्स के सीड्स जो हैं ये भी इन पेशेंट्स के लिए बहुत इफेक्टिव रहते हैं। ये तो होती है वो चीज़ डाइट जो हम पेशेंट्स को बोलते हैं आपको लेनी है और इन सब चीज़ों को आपको अपनी दिनचर्या से बहुत दूर करना है। मैं dietitian Sakshi from Womex health clinic. अगर आप इनफर्टिलिटी के पेशेंट्स हैं, आप निसंतानता के पेशेंट्स हैं, आप काफ़ी सालों से ट्राई कर रहे हैं अपनी किसी भी तरह की कंसीविंग की प्रॉब्लम को, उन सब कारण को हमसे डिस्कस करने के लिए, हमसे अपनी प्रॉब्लम को बताने के लिए और एक नेचुरल मेडिसिन द्वारा अपनी इस प्रॉब्लम को जड़ से ख़त्म करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे हमें कांटेक्ट करें। Thank you.